नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला, आपके साथ मैं हूँ अक्षय अग्रवाल। jammu kashmir में बहुत जल्द विधानसभा चुनाव होने की उम्मीद है। इसे लेकर सरकार अनुच्छेद 370 हटने के बाद से ही आश्वस्त है। उम्मीद है कि चुनाव आयोग जल्द ही चुनावों की तारीखों का ऐलान कर देगा। ये चुनाव कराने का माकूल माहौल है। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने कहा है कि मुझे विश्वास है कि चुनाव शांतिपूर्ण और निष्पक्ष होंगे। चुनाव आयोग की पूरी टीम jammu kashmir में जमीनी हकीकत का आंकलन करने के बाद लौटी है। उम्मीद है कि सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के मुताबिक विधानसभा चुनाव की तारीख घोषित होगी। उपराज्यपाल ने कहा कि जिस दिन अनुच्छेद 370 और 35 ए को निरस्त किया गया था, उस दिन गृह मंत्री ने संसद में कहा था कि पहले परिसीमन होगा, उसके बाद विधानसभा चुनाव किए जाएंगे और फिर उचित समय पर राज्य का दर्जा दिया जाएगा। उस दिन से लेकर आज तक इस रुख में कोई बदलाव नहीं आया है। विधानसभा का आकार बढ़ाया गया और उसके बाद न्यायमूर्ति रंजना देसाई की अध्यक्षता में परिसीमन आयोग ने नई सीमाएं निर्धारित करने पर काम किया। परिसीमन आयोग ने प्रदेश का दौरा किया था, सभी हितधारकों से परामर्श किया और परिसीमन प्रक्रिया पूरी भी की। एनसी और कांग्रेस के आतंकवाद का हवाला देकर चुनाव में देरी की आशंका पर एलजी ने कहा है कि प्रदेश में लोकसभा चुनाव सफल रहे। इसमें कुल अट्ठावन प्रतिशत मतदान हुआ। घाटी में 50 प्रतिशत से ज्यादा मतदान हुआ। बीते 35 से 40 सालों में पहली बार घाटी में युवाओं, महिलाओं और बुजुर्गों सहित इतनी बड़ी संख्या में लोगों ने मतदान किया है। ये स्पष्ट रूप से दिखता है कि लोगों को लोकतंत्र में विश्वास है। पहले केवल 11-12 प्रतिशत मतदान ही यहां पर हुआ करता था। विधानसभा चुनाव के लिए प्रशासन पूरी तरह से तैयार है और मुझे विश्वास है कि ये पूरी तरह से शांतिपूर्ण और निष्पक्ष होंगे। जेल में बंद इंजीनियर राशिद के संसद में चुने जाने और इससे लोकतांत्रिक राजनीति में अलगाववाद बढ़ने के बारे में कुछ राजनीतिक दलों की आलोचना का जवाब देते हुए सिन्हा ने कहा कि लोकतंत्र में लोगों का निर्णय सर्वोच्च होता है। ये सच है कि ऐसे तत्व संसद तक पहुंच चुके हैं, दे-, देश उन्हें जानता है और हम भी उन्हें जानते हैं। मैं मतदाताओं से आग्रह करता हूं कि राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखते हुए निर्णय लें। ऐसे लोगों को राजनीति में आगे बढ़ने से रोकने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाए जाने चाहिए। केंद्र द्वारा उन्हें सशक्त बनाने वाली हाल की अधिसूचना की आलोचना पर एलजी ने कहा कि ये कोई नई बात नहीं है, इसमें कोई संशोधन नहीं है। 31 अक्टूबर के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के इसे शामिल किया गया था और चुनाव से पहले अधिसूचना जारी की गई थी। सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद 370, 35 ए और jammu kashmir पुनर्गठन अधिनियम को निरस्त करने के संबंध में संसद के फैसले का समर्थन किया है। अभी के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें अमर उजाला।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।